एक जंगल में एक आदमी रहता था और भगवान की पूजा करता था। एक दिन अचानक हवा चली और तूफान आया और पानी गिरने लग गया और वह आदमी डर गया कि कहीं मैं पूजा करने में असमर्थ न हो जाऊं। उसने हाथ जोड़ भगवान से प्रार्थना की, है प्रभु, आप इस हवा पानी को निकाल दो जिससे मैं आपकी सेवा कर सकूं। भगवान ने उसकी पुकार सुन ली और हवा पानी निकाल दिया और मौसम साफ हो गया। इसलिए कहते हैं मन से की हुई भक्ति एक दिन भगवान अवश्य सुनते हैं और आपकी मनोकामना पूरी करते हैं। इसलिए कहते हैं भगवान पर आस्था है तो आपका हर काम पूरा होगा।
और वह भक्त रोज पूजा करता रहता था। और एक दिन की बात है, भगवान ने उस भक्त को दर्शन दिया और बोला, क्या चाहिए आपको, बोलो भक्त। यह सुनकर भक्त बहुत खुश हुआ और बोला, प्रभु मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए, मैं तो आपका दर्शन पाकर धन्य हो गया, बस मुझे तो मेरे श्री राम का मंदिर बनवा दो अयोध्या में।